दोस्तों acer की तरफ से Acer Aspire 7 जो 2021 एडिशन है, जो Ryzen 5 5500U के साथ आया था, उसका Full Review मैं देने वाला था, but sorry for late video, क्योंकि देखो यार अभी मैं अपने सेटअप पे नहीं हूँ, अभी मैं घर पे आया हुआ हूँ, तो यहाँ पे इंटरनेट कनेक्शन भी वीक है, साथ ही साथ मैं प्रोड्यूस भी करने में थोड़ी दिक्कत आ रही थी, बट स्टिल मैंने बहुत सारी टेस्टिंग वगैरह किया है और सारी चीज़ें मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, तो लास्ट तक वीडियो को जरूर देखना। तो चलिए किक स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है सोम विश्वास, आप देख रहे हैं fresh updates. करने अच्छा लगता है तो लाइक जरूर प्रेस करना, दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना। नए हो चैनल पे तो नीचे सब्सक्राइब करने बटन प्रेस करो, साइड में जो घंटी है प्रेस करना, ताकि कोई भी अपडेट आप fresh updates से मिस ना करे। तो दोस्तों अगर आपने अनबॉक्सिंग का वीडियो नहीं देखा, जाकर आई बटन में लिंक है वो जाकर देखो। और यहाँ पर मैं और एक चीज कहना चाहूंगा, जाकर टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन करना, वहां पे अमेजिंग डील्स वगैरह जो आती है वो मैं पोस्ट करते रहता हूँ, तो जाकर ज्वाइन करो, नीचे लिंक मिल जाएगा। अगर लिंक पे क्लिक करने के बाद एरर आता है तो यहाँ पे सर्च करना fresh updates, आपको मेरा चैनल मिल जाएगा, जाकर वो ज्वाइन जरूर करना। तो अभी बात आती है Acer Aspire 7 की review की, तो यहाँ पे चलिए review देखते हैं। तो फर्स्ट चीज बात करते हैं बिल्ड क्वालिटी की, और बिल्ड क्वालिटी यहाँ पे देखो, इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत स्टडी नहीं कहूंगा मैं, बट स्टिल अच्छी है इन प्राइस ब्रैकेट ऑफ 55,000। इसका फिनिश बहुत ही एलिगेंट फिनिश है, और साथ ही साथ यहाँ पे जो बॉडी है ये मेटेलिक बॉडी नहीं है, यहाँ पे प्लास्टिक यूज किया गया है, बट हाई क्वालिटी प्लास्टिक, जो कि ठीक ठाक बिल्ड है in a price bracket of 55,000। अभी मैं अगर इसकी बॉडी की फ्लेक्स की बात करूं तो ऊपर की तरफ अगर आप लोग प्रेस करते हो तो थोड़ी बहुत फ्लेक्स है, उतनी ज़्यादा भी नहीं है जो आप लोग इग्नोर कर सकते हो, तो कोई इतने प्रेशर में वहां पे प्रेस नहीं करेगा, तो फ्लेक्स ठीक ठाक है जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो। अगर मैं बात करूं इसकी ओवरऑल बिल्ड की, तो यहाँ पे कट्स एंड डिज़ाइन जो है वो ठीक ठाक लगी मुझे। एज प्रीवियस जनरेशन ये भी अच्छी तरीके से बिल्ड है, जैसे कि प्रीवियस जनरेशन में था वैसा ही बिल्ड आप लोग को इस वाले जनरेशन में भी देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे acer का एक लोगो है बीच में, जो कि एक सिंपल लुक प्रोवाइड करता है, जो कि आप लोग ऑफिस में भी कैजुअली इसको कैरी कर सकते हो। तो वेट की बात करें तो 2.14 केजी से लेकर 2.15 केजी के आसपास है, तो उतना वेट भी नहीं है, ये आप लोग इजीली कैरी वगैरह कर सकते हो। थिकनेस में भी उतना मोटा नहीं दिखता, साइड में जो है कट डिजाइन दिया गया है जिसकी मदद से ये स्लिम लुक लगता है। तो यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी वाइज ये ठीक ठाक है, जो आप लोग आसानी से ले सकते हो। जैसे कि मैंने इसको पर्सनली यूज किया तो मुझे ऐसी खराब बिल्ड नहीं लगी इसकी। दूसरी चीज बात करते हैं इसकी पोर्ट की। तो अगर लेफ्ट साइड की पोर्ट की बात करें तो यहाँ पे फर्स्ट जो पोर्ट है वो है केंसिंगटन लॉक, उसके बाद है लैन पोर्ट, और यहाँ पे उसके साथ साथ आप लोगों को एचडीएमआई की पोर्ट मिल जाती है। एक टाइप सी की यूएसबी 3.2 की पोर्ट है और दो यूएसबी 3.2 की पोर्ट दी गई है। और एक जो पोर्ट है उसके अंदर आप लोग को ऑफलाइन चार्ज दिखाई देगा, मतलब वहां से आप लोग जो है अगर लैपटॉप ऑफ भी रहेगा तो वहां से आप लोग जो है मोबाइल्स वगैरह को चार्ज कर सकते हो डायरेक्टली, जो अच्छी चीज़ है। अगर मैं राइट साइड की बात करूँ तो राइट साइड के अंदर आप लोग को यहाँ पे देखने को मिलता है एक डीसी इन, जहाँ पे आप लोग लैपटॉप को चार्ज वगैरह करोगे। उसके बाद माइक्रोफोन के लिए अलग से कॉम्बो जैक दिया गया है, जो आप लोग आसानी से आपकी ईयरफोन को प्लग इन कर सकते हो, माइक्रोफोन को प्लग इन कर सकते हो और उसको यूज कर सकते हो। और एक आप लोग को यूएसबी 2.0 की यहाँ पे पोर्ट मिल जाती है। तो ये था पोर्ट्स के मामले में जो ओवरव्यू है वो मैंने आप लोग को बता दिया, और सारे पोर्ट्स काम करते हैं, कोई भी मुझे यहाँ पे दिक्कत नहीं मिला। दोस्तों उसके बाद अगर बात करें थर्मल्स की, तो थर्मल्स के लिए यहाँ पे राइट साइड के अंदर आप लोग को एक वेंट दिया गया है जहां से आप लोगों को एयर आउटफ्लो की एक पोर्ट दिखाई देती है जिसके अंदर से आराम से आउटफ्लो होगा। और पीछे की तरफ वेंट की बात करें तो पीछे की तरफ अगर मैं बात करूं, मैं अगर लैपटॉप को सीधा पकड़ता हूं, मेरा जो लेफ्ट हैंड है वो उस साइड ब्लॉक है और राइट साइड के अंदर आप लोग को यहाँ पे हीट सिंक दिखाई देती है। और नीचे की तरफ बहुत सारी वेंट्स है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो। नीचे की तरफ, नीचे की तरफ जो वेंट्स है वो बहुत अच्छी तरीके से बनाई गई है जिसकी मदद से एयर फ्लो बहुत ही अच्छी तरीके से होगा। अगर नीचे की तरफ बात करूं तो यहाँ पे ज़्यादा वेंट्स को ब्लॉक नहीं किया गया, ओपन रखा गया है। और इसके अंदर आप लोग को दो फैंस देखने को मिलती है जिसकी मदद से आपकी एयर फ्लो जो है अच्छी खासी हो जाएगी। और सीपीयू यहाँ पे 15 वाट की टीडीपी लेता है, तो ये ज़्यादा पावर कंज्यूम नहीं करेगा। जो भी हीट जनरेट होता है वाया सीपीयू एंड जीपीयू उसको ये इजीली कूल डाउन कर देता है। मैं बहुत सारा टेस्ट किया है जिसके बारे में बाद में बताएंगे। वो सब टेस्ट करने के बाद बहुत ही अच्छा रिजल्ट मुझे देखने को मिला। यहाँ पे जो हीट सिंक का पाइप है ये भी बहुत अच्छी तरीके से वेल बिल्ड है। कभी मैं अगर टाइम मिले तो इसको खोल के भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा, बट स्टिल इसका जो मैंने ओवरऑल थर्मल्स देखा बहुत ही अच्छा थर्मल्स है, सच कह रहा हूँ। इस बार इसकी थर्मल्स के कारण से इसका बैटरी लाइफ भी बहुत ज़्यादा आप लोग को देखने को मिलेगा। तो अभी बात करते हैं डिस्प्ले की। तो डिस्प्ले की बात करो तो देखो ये डिस्प्ले उतना ज़्यादा थिक नहीं है। यहाँ पे डिस्प्ले का जो स्क्रीन टू बॉडी रेशियो है वो 84% है। फ्रॉम साइड लेफ्ट और राइट साइड का जो बेजल है वो थोड़ा कम है, बट ऊपर का बेजल थोड़ा ज़्यादा दिया गया है। बट आपको प्रीवियस जनरेशन से थोड़ा कम बेजल देखने को मिलता है इस वाले जनरेशन के अंदर। 15.6 इंच का फुल एच डी IPS display मिलता है। और acer का जो डिस्प्ले है ये ट्रू कलर जो acer की अपनी खुद की है, acer कॉम्फी व्यू नाम का कुछ एक आप लोग को एआई देखने को मिलता है, उसकी मदद से जो कलर रिप्रोडक्शन होता है ना वो बहुत ज़्यादा ही अमेजिंग है। यहाँ पे एसआरजीबी के बारे में मुझे पता नहीं, मैंने बहुत जगह सर्च किया, मैंने खुद टेस्ट करने की भी कोशिश की, बट यहाँ पे एसआरजीबी परसेंटेज नहीं मिला मुझे। और यहाँ पे जो डिस्प्ले है ये दोस्तों 45% एनटीएससी सपोर्ट करता है, बट लगता नहीं है इसका स्क्रीन का क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। मैंने इसको आउटडोर इंडोर दोनों जगह पे ट्राई किया। और ब्राइटनेस निट्स के बारे में बताया तो 300 निट्स की ब्राइटनेस इसके अंदर है, शायद से ये भी कहीं पे मेंशन नहीं है, बट ये जो है ना बहुत ही अच्छी तरीके से आउटडोर कंडीशन में परफॉर्म कर चुका है। मैंने इसको टेस्ट किया और एंटी ग्लेयर डिस्प्ले जो है ना बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है। जब यहाँ पे लाइट रिफ्लेक्ट होता है तो आपके आंखों को कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। तो it's a good option to go with. और इसका डिस्प्ले जो है बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है इन दिस प्राइस पॉइंट। मैं नहीं कह रहा हूँ कि बहुत ही ज़्यादा सुपर फाइन है, but in this price point और जैसा आंखों को देखने में लगता है वो बहुत ज़्यादा अपीलिंग है और बहुत ज़्यादा अच्छी कलर प्रोड्यूस करता है। आप जितना भी रिव्यू देख लो, ये 100% जेन्युइन चीज़ मैं बता रहा हूँ, आप लोग बेझिझक इसको परचेस कर सकते हो। तो अभी स्क्रीन की बात आ रही है तो स्क्रीन का जो फ्लेक्स है वो मैंने टेस्ट किया तो आप लोग देख पा रहे हो स्क्रीन फ्लेक्स भी उतनी लाइट वेट नहीं है। और आप क्यों उसको मरोड़ना चाहोगे यार स्क्रीन को, तो वैसी गलती मत करना। और ये चीज़ जो है स्टडी है, बट आप लोग उसको जो है जोर से आप लोग हिलाने की कोशिश ना करें, वो स्क्रीन टूट सकता है। ओके, बट स्क्रीन की क्वालिटी अच्छी है। तो अभी बात करते हैं कीबोर्ड और यहाँ पे टच पैड की। तो टच पैड की बात करें तो टच पैड की टच रेस्पॉन्स बहुत ही अच्छी है, सॉफ्ट टच काम करता है, मल्टी टच, यहाँ पे मल्टी टच की सपोर्ट है जिसकी मदद से इजीली आप लोग गेस्चर वगैरह यूज कर सकोगे। यहाँ पे देखो यार फुल साइज्ड है जिसके अंदर कोई भी सेपरेशन वगैरह नहीं है, तो आप लोग इजीली उसको कंट्रोल कर पाओगे। तो ये मिनिमलिस्ट डिजाइन है जिसकी मदद से आप लोग को कोई भी यहाँ पे दिक्कत नहीं आएगा। और ट्रैक पैड की साइज भी अच्छी खासी है, तो कोई भी ट्रैक पैड रिलेटेड इशू तो मुझे नहीं मिला। तो आप लोग भी ट्रैक पैड जब यूज करोगे इसका रेस्पॉन्स, टच रेस्पॉन्स भी अच्छा है। और यहाँ पे टच पैड के अंदर कोई भी आप लोगों को ग्लास वगैरह नहीं मिलता है, यहाँ पे प्लास्टिक बिल्ड ही है, बट एक मिनिमल बिल्ड है जिसको आप लोग आसानी से यूज कर पाओगे। अभी कीबोर्ड की बारी आती है तो कीबोर्ड देखो फुल साइज्ड है जिसके अंदर आप लोगों को नम पैड देखने को मिल जाती है एडिशनली, और साथ ही साथ ये बैकलिट है। बैकलिट के बारे में बताना चाहूंगा, यहाँ पे बैकलिट को आप लोग कंट्रोल नहीं कर सकते, एक की है जिसकी मदद से आप लोग ऑन ऑफ कर सकते हो और बाकी यहाँ पे कंट्रोलेबल नहीं है। तो एक चीज़ अच्छी है। और बहुत लोग मुझे पूछ रहे थे कि ये एक पीछे की तरफ एलईडी है कि नहीं, तो ऐसा ही कुछ है, बट ये एक डिसेंट चीज़ है जो आप लोग लो लाइट कंडीशन में जब आप लोग यूज़ करोगे तब बहुत ज़्यादा बेहतरीन काम करता है। नॉर्मली डे लाइट कंडीशन में अगर यूज़ करो तो बैकलाइट का कोई काम नहीं होता, नॉर्मली आप लोग ईजिली कीबोर्ड में टाइपिंग वगैरह कर पाओगे। दूसरी चीज़ जो है, कीबोर्ड के अंदर आप लोगों को कोई भी एलईडी इंडिकेटर नहीं मिलता है। कैप्स लॉक ऑन करोगे या फिर नम लॉक ऑन ऑफ करोगे तो यहाँ पे कोई भी आप लोगों को इंडिकेटर नहीं मिलता, बट ऑन स्क्रीन इंडिकेटर मिल जाता है, तो ये एक प्लस पॉइंट है। बट अगर एलईडी इंडिकेटर देता तो कीबोर्ड के अंदर देख पाते, बट ये मैनेजेबल है। ये एक छोटा सा कॉन था, बट मैंने सोचा कि आप लोग के साथ शेयर क्यों ना किया जाए। तो यहाँ पर और चीज़ मैं बात करूँ कीबोर्ड के मामले में, तो कीबोर्ड का जो टाइपिंग एक्सपीरियंस है मुझे तो अच्छा लगा। यहाँ पे कोई भी आप लोग को दिक्कत नहीं आएगा रिगार्डिंग टाइपिंग। टाइपिंग एक्सपीरियंस की मिनिमम ट्रैवल डिस्टेंस भी मिल जाती है और टाइपिंग में कोई भी दिक्कत क्यों नहीं आती, क्योंकि यहाँ पे हीटिंग इशू बिल्कुल भी नहीं होता। जब भी आप लोग इंटेंस हैवी टास्क वगैरह करते हो तो कीबोर्ड के अंदर कोई भी हीटिंग इशू मुझे नहीं आई और यहाँ पे कोई भी दिक्कत रिगार्डिंग टाइपिंग भी नहीं है। एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा, जो कीबोर्ड का F1 से लेकर F9 कीज तक है उसके अंदर आप लोग को मल्टी गेस्चर जो मिलती है, जैसे कि आप लोगों को ब्राइटनेस कंट्रोल करने का ऑप्शन मिल जाता है, वॉल्यूम म्यूट करने का, वॉल्यूम अप करने का, वो सब चीज़ जो है ना नॉर्मली काम करता है। अगर आपको F1 F2 की प्रेस करना है तो आपको Fn की प्रेस करके उसके बाद उसको प्रेस करना है। तो थोड़ा मुझे उल्टा लगा। नॉर्मली क्या होता है, F1 F2 normally assign होता है और अगर आप लोगों को स्पेशल मेनू में स्विच करना है तब आप लोग Fn की को प्रेस करते हो, बट यहाँ पे ऐसा नहीं है, यहाँ पे थोड़ा उल्टा काम करता है। ओके, उसके बाद यहाँ पे कुछ आप लोगों को मल्टीमीडिया कीज़ वगैरह भी मिल जाती है कीबोर्ड के अंदर, जहाँ पे आप लोग नेक्स्ट कर सकते हो, पॉज प्ले वगैरह कर सकते हो। तो ये चीज़ें हैं जो इस कीबोर्ड को अच्छी बनाता है along with the backlit keyboard. तो यही था कीबोर्ड के मामले में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। और एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर जो है कोई भी आप लोगों को फिंगरप्रिंट देखने को नहीं मिलता। ये चीज़ मिसिंग है कि आप लोग सोचे हो कि फिंगरप्रिंट स्कैनर आप लोगों को मिल जाएगा जिसकी मदद से आप लोग सिक्योरिटी पर्पस में इसको टर्न ऑन टर्न ऑफ कर सकोगे, बट ये ऐसा कोई फीचर नहीं है इसके अंदर। तो इसके लिए आपको जो है वेट करना होगा, शायद से अगला वर्जन जो है उस पर आ जाए। अभी बात करते हैं वीडियो एडिटिंग की। देखो यार, वीडियो एडिटिंग के लिए मैंने स्पेशली तो कोई टेस्टिंग नहीं किया था, बट मैंने ऐसे ही फोर के का एक क्लिप मैंने ऐसे एडिट करने की कोशिश की थी, तो आसानी से एडिट हो जाता है, बट आप लोग को रिजोल्यूशन जो है वन बाई टू करना होता है, या फिर अगर आप लोग को फ्लॉलेस परफॉर्मेंस चाहिए तो आप लोग प्रॉक्सी में कन्वर्ट कर लो, टेन एट्टी पे सिक्सटी एफ पी एस मक्खन की तरह चलता है। यहाँ पे हाफ और फुल में मैंने एडिट करके देखा, कोई भी दिक्कत नहीं आता है। बट मैं प्रीफर करूंगा कि आप लोग यहाँ पे रैम जो है उसको अपग्रेड करो और उसके बाद जो आपको फ्लॉलेस परफॉर्मेंस मिल जाएगा in four K editing. But eight G B के अंदर आप लोग यूज़ कर सकते हो सिक्सटी एफ पी एस तक वन जीरो एट जीरो पी की वीडियो आसानी से आप लोग रेंडर कर पाओगे। डेडिकेटेड वीडियो चाहते हो फॉर वीडियो एडिटिंग तो वो मैं इंटेंस वीडियो एडिटिंग आप लोग को मैं करवा के दे दूंगा, नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। उसके बाद बात करते हैं बैटरी की। देखो यार बैटरी इसकी बहुत ज़्यादा अच्छी है, 48 वाट आवर की बैटरी है, थ्री सेल वाली बैटरी मिल जाती है, जिसके साथ मिलता है 135 वाट की एसी अडाप्टर। और ये वाले अडाप्टर जो है कोई भी फास्ट चार्जिंग वगैरह सपोर्ट नहीं करता। फुल चार्ज कितने टाइम में होता है, वन आवर फोर्टी मिनट्स के आसपास टाइम लेता है। फुल चार्ज होने के बाद जब उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है बट सुन पाओगे यार आप जे बी एल की तरह
कर रहा हूँ और आप देख पा रहे हो लाइटिंग कंडीशन अच्छी होगी तो वीडियोस ठीक ठाक आ जाती है, जिसकी मदद से आप लोग वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग वगैरह कर सकते हो। अगर मैं लाइट्स को ऑफ करता हूँ तो कुछ इस तरीके की आप लोगों को नॉइजी वीडियो दिखाई देगी, आप लोग वीडियो सैंपल से समझ गए हो।
यहाँ पे हार्डवेयर की अगर बात करें तो फर्स्ट बात करते हैं सीपीयू की। तो सीपीयू यहाँ पे जो यूज किया गया है वो है राइजन की तरफ से 5000 सीरीज जो कि यू सीरीज है, और ये जो सीपीयू है ये बेस है जेन टू आर्किटेक्चर के ऊपर, ये याद रखना। और यहाँ पे अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो देखो यहाँ पे Ryzen 5 की 5500U आप लोग डायरेक्टली यहाँ पे बात कर सकते हो कि इसकी परफॉर्मेंस 4600H के साथ अगर कंपेयर करते हो तो यहाँ पे देखो सिंगल कोर परफॉर्मेंस थोड़ी अच्छी है एंड मल्टी कोर परफॉर्मेंस में थोड़ी कम आप लोगों को दिखाई दे, बट यहाँ पे जो 4600H है उसके अंदर अगर आप लोग कंपेयर करते हो ना उतना ज़्यादा वास्ट डिफरेंस नहीं है, तो इसके साथ जा सकते हो। अगर पावर कंजम्पशन की बात करें तो यहाँ पे 5500U जो है 15 वाट की पावर कंज्यूम करता है, तो बहुत ही पावर एफिशिएंट है, जिसकी मदद से बैटरी कम कंज्यूम होगा, और बैटरी कम कंज्यूम होगा उसका मतलब क्या है, यहाँ पे आप लोग को अच्छी बैटरी देखने को मिलेगी। तो ऑब्वियसली इसके अंदर बहुत ही अच्छा बैटरी बैकअप है, जिसकी मदद से आप लोग इजीली जो है छः घंटा तो आराम से मल्टीटास्किंग में यूज कर सकते हो। अगर मैं बात करूँ उसकी रैम की, तो रैम के नाम में यहाँ पे बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन है कि यहाँ पे थर्टी टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ है कि नहीं। देखो यार अभी जो रैम रन हो रहा है यहाँ पे हार्डवेयर इन्फो सॉफ्टवेयर मैंने यूज करके आप लोगों को दिखाया कि यहाँ पर देखो आप लोग 1600 मेगाहर्ट्ज़ पे ये वाली जो है रैम रन हो रहा है, बट ये ओरिजिनल जो है D D R four thirty two hundred megahertz support करता है। बट अभी जो करंट रैम चल रहा है, जो चैनल यहाँ पे सेट है वो सिंगल चैनल पे सेट है। जब आप लोग और एक रैम स्लॉट डालोगे थर्टी टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ की, तब इसकी फ्रीक्वेंसी बूस्ट आप लोग कर पाओगे using the dual channel memory. तो ये चीज़ आप लोग ध्यान रखना। उसके बाद जो है यहाँ पे कंफ्यूजन है कि फाइव ट्वेल्व जी बी की एस एस डी है, यहाँ पे एडिशनल स्लॉट वगैरह है कि नहीं, नहीं है, एडिशनल स्लॉट कुछ भी नहीं है। यहाँ पे अगर आप लोग अपग्रेड करना है अप टू वन टी बी तक अपग्रेड कर सकते हो, मतलब पाँच सौ बारह जीबी का जो है यहाँ पे एस एस डी उसको आप लोग स्वैप कर सकते हो एंड दैट्स इट, कोई भी एडिशनल स्लॉट वगैरह नहीं है। ग्राफिक्स की बात करें तो यहाँ पे दो ग्राफिक्स यूज किए गए, एक इंटीग्रेटेड मिल जाता है जो कि रेडॉन के ग्राफिक्स है, जिसके अंदर आप लोग को पाँच सौ बारह एम बी की ग्राफिक्स देखने को मिलती है, और दूसरा जो है यहाँ पे जी टी एक्स की 1650 की चार जी बी की ग्राफिक्स मिलती है, जो G D D R six की ग्राफिक्स है और जिसकी मदद से आप लोग सारे गेम प्ले वगैरह कर सकते हो। अलग फीचर्स की बात करें तो वाईफाई सिक्स है, ब्लूटूथ फाइव पॉइंट वन की सपोर्ट है, तो आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं है रिगार्डिंग कनेक्टिविटी, तो आप लोग इजीली वायरलेस कनेक्टिविटी के लिए कोई भी टेंशन नहीं लेना है। तो बात करूं यहाँ पे गेमिंग एक्सपीरियंस की, तो हाई सेटिंग्स में मैंने यहाँ पे call of duty Warzone try किया, जहाँ पे 60 एफ पी एस प्लस मिल जाता है। उसके बाद मैंने rise of the Tomb Raider, उसमें भी 60 एफ पी एस मिल जाता है। तो अच्छी खासी आप लोगों को गेमिंग एक्सपीरियंस मिल जाएगी। बट गेमिंग के लिए डेडिकेटेड वीडियो है, जहाँ पे बहुत सारी गेम्स मैं टेस्ट कर रहा हूँ। अभी भी हाफ गेम टेस्ट किया, मैं अभी रिवील नहीं करना चाहता, बट वेट फॉर दैट। और गेमिंग एक्सपीरियंस भी इसकी अच्छी है, हीटिंग इशू बहुत ही ज़्यादा कम है। अभी चलिए देखते हैं, इसकी बहुत सारे बेंचमार्क मैंने करके रखी है, बहुत सारी टेस्ट करके रखी है, उसका एक एक रिजल्ट मैं आप लोग को बताता हूँ। तो चलिए एक एक करके देख लेते हैं। फर्स्ट जो है यहाँ पे टाइम स्पाई की स्कोर में अगर बात करूँ, यहाँ पे जीपीयू स्कोर और सीपीयू स्कोर, तो जीपीयू स्कोर यहाँ पे थ्री फोर सेवन वन की जीपीयू स्कोर मिलती है और उसके बाद सीपीयू स्कोर की बात करें तो फोर सेवन नाइन वन की यहाँ पे सीपीयू स्कोर। और उसके बाद यहाँ पे अगर ओवरऑल स्कोर की बात करें तो थ्री सिक्स टू जीरो पॉइंट्स के साथ यहाँ पे स्कोर मिलता है टाइम स्पाई के अंदर, तो बहुत ही अच्छी है। उसके बाद थ्री डी मार्क मैंने ट्राई किया, जहाँ पे एक्सट्रीम स्ट्रेस टेस्ट किया और यहाँ पे थ्री डी मार्क के अंदर 98.3% आया, जो कि बहुत ही अच्छी है, जो एक बहुत ही अच्छा लेवल माना जाता है। यहाँ पे 98% जीपीयू लोड के अंदर इसका टेम्परेचर जो था 58 टू 59 डिग्री के आसपास था, तो उसका मतलब है कि जीपीयू उतना ज़्यादा हीटअप नहीं होता है और बहुत ही अच्छी आप लोगों को प्रोडक्शन देता है ड्यूरिंग योर गेम प्ले। तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ थी जो मुझे लगी इस लैपटॉप की कि ये थर्मल्स बहुत ज़्यादा अच्छी है, साथ ही साथ यहाँ पे हीटिंग इशू बहुत ही ज़्यादा मिनिमल है। और सिनेबेंच आर ट्वेंटी की स्कोर की बात करें तो यहाँ पे मल्टी कोर्स की अगर सीपीयू की पॉइंट्स की बात करूँ तो सेवन फोर थ्री टू पॉइंट्स में मल्टी कोर में आया है और सिंगल कोर परफॉर्मेंस में वन वन फोर फोर पॉइंट्स आप लोग को मिल जाती है। उसके बाद गीक बेंच फाइव में मैंने भी टेस्ट किया तो यहाँ मैं बहुत सारी टेस्ट की, जैसे कि सीपीयू बेंचमार्क की बात करें तो सीपीयू बेंचमार्क में सिंगल कोर में वन जीरो सेवन सिक्स यहाँ पे मुझे स्कोर देखने को मिला और उसके बाद मल्टी कोर परफॉर्मेंस में फोर टू फाइव टू इसका स्कोर आया। और यहाँ पे ओपन सी एल की रेडॉन ग्राफिक्स की स्कोर मैंने टेस्ट की तो यहाँ पे मुझे रिजल्ट मिला वन जीरो ट्रिपल फोर की। और उसके बाद मैंने ओपन सी एल के सेम आप लोग को जो है जी फोर जी टी एक्स सिक्सटीन फिफ्टी के साथ मैंने टेस्ट किया तो वहाँ पे पॉइंट मुझे मिला थ्री डबल एट टू एट की स्कोर, जो कि एक बहुत ही डिसेंट स्कोर है। उसके बाद कूडा कोर मैंने टेस्ट किया, जो कूडा की परफॉर्मेंस है सिक्सटीन फिफ्टी के साथ, तो यहाँ पे कूडा में भी मुझे यहाँ पे फोर जीरो फोर फोर सेवन की स्कोर मिली, जो कूडा की परफॉर्मेंस है वो ओपन सी एल से अच्छी है। उसके बाद मैंने वुल्कान कंप्यूटिंग एपीआई जो होता है उसके साथ मैंने टेस्ट किया तो उसके अंदर भी मुझे thirty three thousand three hundred sixty के आसपास जो है इसका स्कोर मुझे दिखाई दिया। तो ये सारे स्कोर ये दिखाता है कि ये वाली लैपटॉप बहुत ज़्यादा कैपेबल है, फिफ्टी फाइव थाउजेंड के अंदर बहुत ही ज़्यादा वर्थ it है जो आप लोग बाई कर सकते हो। दोस्तों यही था वीडियो जो कि Acer Aspire 7 का रिव्यू था। मैंने आप लोगों को बताया क्या क्या चीज़ें मैंने देखा, यहाँ पे स्ट्रेस टेस्ट किया मैंने, उसके बाद जीपीयू टेस्ट, सीपीयू टेस्ट, गीक बेंच की स्कोर, सिनेबेंच आर ट्वेंटी, सिनेबेंच ट्वेंटी, सारे चीज़ें मैंने आप लोग के साथ शेयर किया, जो मेरी पर्सनल एक्सपीरियंस थी वो भी शेयर किया।
अब आप सोचोगे गेमिंग रिव्यू कहाँ है, गेमिंग रिव्यू के लिए वेट करो यार, उसके लिए डेडिकेटेडली मैं गेमिंग रिव्यू के लिए बना रहा हूँ। दो तीन दिन लग सकता है, बट वीडियो तो मिलना ही है आप लोग को, तो स्टे ट्यून फॉर दैट। और मैं घर पे आया हूँ, आप सोच सकते हो यहाँ पे इंटरनेट की बहुत ज़्यादा दिक्कत है, तो मुझे दिक्कत आ रही है, दैट्स वाई मैं वीडियो नहीं डाल पा रहा हूँ। अगर मैं अपने स्टूडियो में होता तो शायद से आपको अभी तक दोनों वीडियोस ही मिल जाते। तो आई होप आप लोग समझ रहे हो। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो फिर से कह रहा हूँ यार लाइक कर देना, दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना। नए हो चैनल पे तो नीचे सब्सक्राइब रेड बटन है प्रेस करो, साइड में जो घंटी है वो भी प्रेस करना ताकि कोई भी अपडेट आप fresh updates से मिस ना करें। और एक चीज़, अगर आपको कुछ भी डाउट है regarding this laptop, you can just comment down below, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। और अगर आपको कुछ पर्सनली मुझे पूछना है तो फर्स्ट चीज़ जो है, आप लोग इंस्टाग्राम में जाके मुझे फॉलो करो, एट द रेट सोम विश्वास मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है, और वहाँ पे जाके डीएम करना, और डीएम भी करना है, कमेंट भी करना, किसी एक जगह में तो रिप्लाई आप लोग को मिलना ही है, तो गो एंड डू दैट। तो till then have wonderful day, stay alert, stay safe, bye bye.